जय हिंद साथियों। साथियों आज का जो क्लास होगा भूगोल का, वह होगा छत्तीसवां क्लास, ठीक है। उसमें देखेंगे हम लोग भारत की प्राकृतिक वनस्पति। तो साथियों इसमें जितना भी सवाल होगा एक ही क्लास में कंप्लीट कर दिया जाएगा, ठीक है। तो आप लोग वीडियो में अंत तक बने रहिएगा और दोस्तों को जरूर से जरूर शेयर कीजिएगा, ठीक है। और आप टेलीग्राम में नहीं जुड़े हैं तो टेलीग्राम में भी जुड़ जाइएगा, ठीक है। तो बढ़ते हैं सवाल की और देखते हैं पहला सवाल क्या दिया गया है, ठीक है। तो साथियों यह है पहला सवाल, बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, इस चैप्टर से एक न एक सवाल पूछता ही है, ठीक है। तो देखिए सवाल में क्या बोला है, पहला सवाल है साथियों, ध्यान से देखिएगा। सवाल है, देश के सर्वाधिक क्षेत्रफल पर किस प्रकार के वन पाए जाते हैं? तो उष्णाधा उष्णादार पतझड़ वन पाए जाते हैं साथियों। देश के सर्वाधिक क्षेत्रफल पर किस प्रकार के वन जो पाए जाते हैं, वह पाए जाते हैं उष्णाद पतझड़ वन, ठीक है साथियों। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा उष्णादार पतझड़ वन, करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन को बढ़ते हैं। नेक्स्ट है साथियों कि देश के उन भागों में जहां औसत वार्षिक वर्षा 200 सेमी से अधिक तथा वार्षिक औसत वर्ष तापमान चौबीस चौबीस डिग्री सेल्सियस के ताप आसपास वर्षा भर आर्द्रता 70% तक रहती है, किस प्रकार के वन में पाए जाते हैं साथियों? तो उष्णादार सदाबहार वन में पाए जाते हैं, करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। आगे सवाल है साथियों कि देश के 100 से 200 सेमी औसत वार्षिक वर्षा वाले जो भागों में किस प्रकार की वनस्पति पाई जाती है साथियों? तो उष्णदार पतझड़ वन पाए जाते हैं, करेक्ट हो जाएगा। आगे नेक्स्ट है साथियों कि 50 सेमी से कम औसत वर्षा वाले क्षेत्रों में से सामान्यतः किस प्रकार के वन पाए जाते हैं? तो मरुस्थलीय वन पाए जाते हैं, करेक्ट हो जाएगा। आगे नेक्स्ट है साथियों कि दलदली अथवा ज्वार भाटा क्षेत्रों में पाए जाने वाले वन को क्या कहा जाता है? तो मैंग्रोव वन कहा जाता है, करेक्ट हो जाएगा। आगे नेक्स्ट है, भारत में मैंग्रोव वनस्पति का सर्वाधिक विस्तार किस राज्य में पाया जाता है? तो पश्चिम बंगाल में, करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे नेक्स्ट सवाल है कि भारत में चंदन की लकड़ी के वन सबसे अधिक कहाँ पाए जाते हैं साथियों? तो नीलगिरी की पहाड़ियों में पाए जाते हैं चंदन की लकड़ी, ठीक है। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन के बढ़ते हैं। नेक्स्ट है silent valley, silent valley sorry साथियों, साइलेंट वैली के चर्चित होने का जो कारण है वह क्या है? तो जैव विविधता एवं सदाबहार वन का संरक्षण करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। आगे नेक्स्ट है, फूलों की घाटी स्थित है, तो कहाँ है? उत्तराखंड में फूलों की घाटी स्थित है। आगे नेक्स्ट है, शांत घाटी अवस्थित जो है साथी वह केरल में है, शांत घाटी। आगे नेक्स्ट है, पश्चिमी हिमालय में उच्च पर्वतीय वनस्पति 3000 मीटर तक ऊंचाई तक की उपलब्धि होती है, जब पूर्वी हिमालय में 4000 मीटर की ऊंचाई तक मिल, मिलती है। एक ही पर्वत श्रेणी में इस प्रकार की विविधता का कारण है। तो क्या कारण है? तो पूर्व हिमालय में पश्चिम हिमालय की अपेक्षा अधिक मानसूनी वर्षा होती है, इसलिए करेक्ट हो जाएगा इसका। ठीक है साथियों, आंसर। आगे सवाल है कि पश्चिमी घाट पर पाई जाने वाली वनस्पति का प्रकार क्या है साथियों? तो सदाहरित करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे नेक्स्ट है, उष्णकटिबंधीय आर्द्र सदाबहार वन पाए जाते हैं तो प्रायद्वीपीय पठार पर पाए जाते हैं, करेक्ट हो जाएगा। आगे नेक्स्ट है, किन पहाड़ियों पर उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन पाए जाते हैं? तो नीलगिरी पहाड़ियाँ करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे नेक्स्ट सवाल है साथियों कि कौन सा कौन सा राज्य शहतूत रेशम उत्पादित करता है? तो कर्नाटक करता है, करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे नेक्स्ट है साथियों कि गंगा ब्रह्मपुत्र डेल्टाई क्षेत्रों में किस वृक्ष की अधिकता के कारण इसे सुंदर वन कहा जाता है? तो सुंदरी करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे नेक्स्ट है साथियों कि भारत में चंदन की लकड़ी के लिए प्रसिद्ध राज्य जो है वो है कर्नाटक, करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे नेक्स्ट है, भारत के किस भौतिक प्रदेश में उष्णकटिबंधीय से लेकर अल्पाइन प्रकार की वनस्पति मिलती है साथियों? तो वह उत्तर का हिमाचल और पर्वतीय प्रदेश करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे नेक्स्ट है, भारत में सर्वाधिक महत्वपूर्ण व्यावसायिक वन क्या है? तो उष्णकटिबंधीय आर्द्र सदाबहार वन करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे नेक्स्ट सवाल है साथियों कि भारत के वनों में उष्णकटिबंधीय और शीतोष्ण कटिबंधीय वन का जो योगदान है क्रमशः है वह तिरानवे परसेंट व सात परसेंट करेक्ट हो जाएगा। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों कि भारत में प्रमुख वनस्पति कौन सी है? तो पतझड़ वन है, करेक्ट हो जाएगा। आगे नेक्स्ट है, कौन सा राज्य तेंदू पत्ते का मुख्य उत्पादक है? तो मध्य प्रदेश करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों, भारत के क्षेत्रों में से किस एक में मैंग्रोव वन सदापर्णी वन और पर्णपाती वनों के संयोजन है? तो अंडमान निकोबार द्वीप समूह करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों कि जो वन चक्रवातों के अवरोधकों का कार्य करते हैं वे कौन है साथियों? तो मैंग्रोव वन करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे नेक्स्ट सवाल है कि गंगा ब्रह्मपुत्र डेल्टाई क्षेत्र का वन किस नाम से जाना जाता है साथियों? तो सुंदर वन के नाम से जाना जाता है, करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो साथियों प्राकृतिक भारत की प्राकृतिक वनस्पति से रिलेटेड जो सवाल था टोटल 25 सवाल था साथियों। कितना? टोटल 25 सवाल, सो कंप्लीट हो गया। ठीक है, वीडियो आपने शुरू से अंत तक देखा, thanks. कल फिर मिलेंगे नेक्स्ट चैप्टर में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।